Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का पार्ट वन यानी कि अलजेब्रा सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर फोर की जो हमने शुरुआत की थी, काफी दिनों से चल रहा है, जिसका नाम है ratio and Proportion. आज हम इस चैप्टर का Lecture नंबर नाइन आपके लिए लेकर आ गए हैं। अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video ये होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें हम लोग बात करने कुछ सॉल्व एग्जाम्पल्स की जो कि ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ था। इसके पहले बहुत सारे हम लोग ने टॉपिक्स कवर किए, कंपोनेंट डिविडेंडो हमने पढ़ा एंड उसके ऊपर बहुत सारे सॉल्व एग्जाम्पल, साथ ही में प्रैक्टिस सेट भी हमने किया हुआ था। तो आज दोस्तों उसी के बेस पे एक यहाँ पे छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है थियरम ऑफ इक्वल रेशियो। एक छोटा सा थियरम है, लेकिन उसको हम थियरम को पूरा नहीं पढ़ाने वाले, सिर्फ आपको जो स्टेटमेंट है जो इसका प्रूफ करना है हमें, वही चीज मैं आपको बताने वाला हूं। और ये फॉर्मूला आपको याद रखना है ताकि इसके बेस पे आज जो है दो से तीन एग्जाम्पल आपको कराऊंगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट Lecture video है, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा एंड ध्यान से वीडियो को जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात, ये थियरम किस बारे में यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, that is theorem जो है थियरम ऑफ इक्वल रेशियो जिसको हम लोग बोलते हैं, वो क्या बोला है यहाँ पे कि अगर मेरा कोई भी रेशियो, let suppose यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि इफ मेरा ए बाय बी जो होगा वो सी अपॉन डी के बराबर होगा। क्या बोल रहा है कि अगर मेरा जो ए बाई बी यानी कि जो भी रेशियो है वो होगा दूसरे रेशियो के बराबर, ए बाई बी जो है वो सी बाई डी के बराबर होगा, तो हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे कि जो मेरा ए होगा, ठीक है ना, जो ए होगा मेरा ए बाई बी जो होगा उसका वैल्यू हम लोग कैसे लिख सकते हैं, that is A plus B, ठीक है ना। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। तो ये a by B is equal to C by D है, तो यानी कि ए प्लस सी लिख सकते हैं इसको, ए प्लस सी, और नीचे वाले को हम लोग बी प्लस डी लिख सकते हैं, करेक्ट है, ये आप लोग लिख सकते हो। तो ये जो चीज होता है ना, that is is equal to क्या हो जाएगा, ये सी बाई डी हो जाएगा, करेक्ट है। तो हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं कि अगर A by B C by D के बराबर है तो ए बाई बी का जो वैल्यू रहेगा वो A plus C upon B plus D के बराबर होगा, जो कि इक्वल होगा सी बाई डी के। तो हम लोग ने एक नया टर्म यानी कि दोनों को प्लस करके जो दोनों ये वाले टर्म जो देख पा रहे हो आप लोग, ये दोनों टर्म के बीच में ये दोनों को ऐड कर दिया, सिंपली ए प्लस सी कर दिया, बी प्लस डी कर दिया। और ये जो स्टेटमेंट है या फिर जो ये फॉर्मूला आपको नजर आ रहा है जिसका नाम है A by B is equal to A plus C upon B plus D is equal to C by D, यही फॉर्मूले को हम लोग क्या बोलते हैं, ये प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं थियरम ऑफ इक्वल रेशियो। तो आपको याद रखना है, this is known as theorem of equal ratio. और यही फॉर्मूले, यही थियरम, यही प्रॉपर्टी की हेल्प से हम लोग को जो अभी मैं सॉल्व एग्जांपल्स कराने वाला हूं ये आप लोग को समझना है एंड इसको सॉल्व करना है। तो बहुत ही ईजी है एंड बहुत ही सिंपल है। तो थियरम ऑफ इक्वल रेशियोस इसको बोलते हैं, जिसमें जो भी रेशियो दिया रहेगा उसको हम लोग सामने वाले रेशियो से प्लस करके वो हमारा आंसर आएगा। न्यूमरेटर न्यूमरेटर के साथ प्लस हो जाएगा, यानी कि ए जो है सी के साथ प्लस हो गया, नीचे वाला डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर के साथ प्लस हो जाएगा, यानी कि बी प्लस डी हो गया। क्लियर है फ्रेंड्स? तो <clears throat> उम्मीद करता हूं कि ये आपको जो फॉर्मूला है, जो थियरम ने हम हमने आपको बताया थियरम के माध्यम से, ये आपको समझ में आ गया। इसका थियरम प्रूफ करने के लिए पूछेगा नहीं, काफी लंबा चौड़ा इसका प्रूफ दिया हुआ है, लेकिन इसको करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये हम लोग का वेस्ट ऑफ टाइम होगा। तो जो चीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको कराऊंगा, क्योंकि कंसेप्चुअल भी पढ़ाता हूँ, जो इंपॉर्टेंट है वो भी पढ़ाता हूँ, बाकी के फालतू हम लोग को टाइम वेस्ट करके मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया कि क्या होता है theorem of equal ratio, correct है। अब आगे बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसके बेस पे जो सॉल्व एग्जांपल्स है वो कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, जो कि बहुत ज्यादा सिंपल होने वाला है, आप लोग बस ध्यान से देखते रहिए इसको, ठीक है। तो let's take first example, that is example number one जो है आपको पूछा हुआ है, बहुत ही सिंपल है। आप देख सकते हो, आपके पास अगर टेक्स्ट बुक होगा तो आप पेज नंबर जो है दोस्तों वो 71 पे देख लो, 71 पेज नंबर पे आपको हर एक एग्जाम्पल मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन जो है इस प्रकार दिया हुआ है, फिल इन द ब्लैंक्स बोला है, वो तो अलग बात की बात है, लेकिन क्वेश्चन जो है वो है हमारा ए बाय थ्री जो है वो बी बाई सेवन के बराबर है। तो A by three is equal to B by seven है और इज इक्वल टू दिया हुआ है four A plus nine B हमें दिया हुआ है, ठीक है। तो A by three is equal to B by seven is equal to four A plus nine B दिया हुआ है एंड अपॉन यहाँ पे डैश दिया हुआ है, मतलब ये डैश में आपको फिलअप करना है, ठीक है। तो ये डैश आपको इस तरह दिया हुआ है और ये डैश में आपको फिलअप करके दिखाना है। तो सबसे पहले आप सॉल्व क्या करोगे, यहाँ पे आप देखोगे तो ए का जो वैल्यू है वो थ्री है, बी का जो वैल्यू है वो सेवन है, यानी कि करस्पॉन्डिंग क्या है हमारा ए प्लस बी हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोग का करस्पॉन्डिंग, करेक्ट है। तो हम लोग क्लियरली क्या बोल सकते हैं, that is A by B is equal to three by seven, correct है। तो यहाँ पे ए करस्पॉन्ड टू थ्री है, बी करस्पॉन्ड टू सेवन है, यानी कि ए के जगह पे हम लोग थ्री डाल सकते हैं, बी के जगह पे हम लोग सेवन जो है वैल्यू डाल सकते हैं। तो हम लोग को एक चीज पता है, यहाँ पे हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें डायरेक्टली हम लोग लिखेंगे कि फोर जो है और ए के जगह पे क्या है थ्री है, यानी कि four multiply by three plus nine multiply by B, तो नाइन कितना है नाइन लिख दिया, और बी कितना है हमारे पास सेवन है, तो नाइन मल्टीप्लाई बाय सेवन, इसको सॉल्व कर लो तो ऊपर हो जाएगा four A plus nine B और नीचे आपका हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, ठीक है। और हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों, इसको नीचे करके दिखा देते हैं फिर से, दैट इज ऊपर four A plus nine B same रहेगा, एज इट इज रहेगा, और नीचे कितना हो जाएगा twelve plus sixty three is nothing but seventy five, और यही आपका दोस्तों फाइनल आंसर जो कि आपको निकालना था। क्या किया हमने, बस सिंपली ए का जो मान था वो थ्री था, बी का जो मान था वो सेवन था, यानी कि दोनों के दोनों एक दूसरे के करस्पॉन्ड थे। तो ए के जगह पे हमने क्या डाल दिया, थ्री डाल दिया, बी के जगह पे सेवन डाल दिया, इसको सॉल्व कर दिया तो हमारा आंसर आ गया। ऊपर तो four A plus nine B same as it is रहेंगे और नीचे आ गया आपका seventy five. This is your solution for this particular type of question. Clear है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि ये एग्जाम्पल आपको बहुत ही अच्छे से एंड क्लियर तरीके से समझ में आ गया होगा, क्योंकि बहुत सिंपल है, बस आपको क्या करना था, इसमें वैल्यू को जो है पुट ऑन करना था। क्लियर है? तो बहुत ही अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अब आगे बात कर लेते दोस्तों हमारा एग्जाम्पल नंबर टू इसी का है, that is example number one जो फिल इन द ब्लैंक्स था वैसे ही टाइप का हमारा एग्जाम्पल नंबर टू है। तो क्या बोला एग्जाम्पल नंबर टू में, इसकी भी बात कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल है, that is example number one का सेकंड एग्जाम्पल, ठीक है ना। एग्जाम्पल नंबर वन ही चल रहा है लेकिन उसका सेकंड एग्जाम्पल है फिल इन द ब्लैंक्स का, वो हम लोग कर लेंगे। ओके, तो let's start. Example number one ही चल रहा है अभी, ठीक है, लेकिन उसका सेकंड एग्जाम्पल। ओके, तो क्या बोला हमें क्वेश्चन जो इस प्रकार दिया हुआ है, x upon three is equal to y अपॉन फाइव इस तरह दिया हुआ है, is equal to z upon four दिया हुआ है, ठीक है ना। एग्जाम में कभी आपको क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है दोस्तों, बहुत ही सिंपल होता है इसको सॉल्व करना। यहाँ पे दिया हुआ है five x minus three y plus four z यहाँ पे दिया हुआ है और नीचे आपको डैश दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको सॉल्व करना है, तो किस तरह से आप सॉल्व करोगे, क्लियरली यहाँ पे तीन करस्पॉन्ड्स दिए हुए, एक्स का थ्री, वाई का फाइव, जेड का फोर, क्लियर है। इसके पहले भी सेम हमने दो वाला देखा था, तो ए का थ्री था, बी का हमने देखा जैसा दिया था, वैसे सेम एक्स का थ्री है, वाई का फाइव है, जेड का फोर दिया हुआ है। तो जो भी एक्स वाई जेड दिख रहा है यहाँ पे, इसके जगह पे ये नंबर्स आपको वहां पे वैल्यू पुट ऑन कर देते हैं, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, तो सॉल्व कर लेंगे दोस्तों। तो फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, एक्स कितना है थ्री है, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री हो गया, बीच में माइनस डाल दिया, थ्री और वाई है यानी कि थ्री मल्टीप्लाई बाय वाई कितना है हमारे पास फाइव है, डाल दिया फाइव, एंड यहाँ पे लास्ट में है प्लस फोर जेड, तो फोर है मल्टीप्लाई बाय जेड कितना है फोर है, ठीक है, डाल दिया। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ऊपर तो सेम ही रहने वाला है, that is five x minus three y plus four z ऊपर सेम रहने वाला है। नीचे आप देखोगे तो ये फाइव थ्री का कितना हो गया फिफ्टीन हो गया, फिर माइनस बीच में लिख दिया, थ्री फाइव का कितना होता है अगेन फिफ्टीन होता है, लिख दिया, एंड प्लस फोर फोर का कितना होता है सिक्सटीन होता है। सॉल्व कर लेते हैं, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन जीरो हो गया, नीचे अकेला बच जाएगा सिक्सटीन, यानी कि हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, ऊपर five x minus three y जो है सेम रहेंगे, five x minus three y plus four z upon ये फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन जीरो हो गया, सिक्सटीन अकेला बच गया, तो यही आपका आंसर है नीचे, that is five x minus three y plus four z upon sixteen, and this is your final answer for this particular type of example. And उम्मीद करता हूं कि ये भी आप लोगों को बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा कि हमने क्या किया यहाँ पे, बस जो भी यहाँ पे दिए हुए थे उसके वैल्यूज हमने क्या किए, एक्स वाई जेड के जगह पे डाल दिया, एक्स का थ्री डाल दिया, वाई का फाइव डाल दिया, जेड का फोर डाल दिया। तो अगर ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेंगे तो सिंपली आपको बस वही करना है, जो भी वैल्यूज दिए रहेंगे करस्पॉन्डिंग वाले उसको यहाँ पे डाल दो, सॉल्व कर लो, आपको मिल जाएगा उसका आंसर। एंड बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपको करा देता हूं, आज का जो लेक्चर है यहाँ पे इसका एग्जाम्पल नंबर टू आखिरी क्वेश्चन है समझ लो आज के लिए, तो आज ये करा देता हूं एंड उसके बाद हमारा आज का जो Lecture video है उसको हम लोग स्टॉप करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरुआत करते हैं हमारा एक और एग्जाम्पल यानी कि एग्जाम्पल नंबर टू। तो क्या दिया है क्वेश्चन में, सबसे पहले बोर्ड रफ करके बताऊंगा, उसके बाद आपको मैं बताता हूं क्या एग्जाम्पल दिया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे जो आपका एग्जाम्पल है वो ए अपॉन समथिंग दिया हुआ है, बी अपॉन समथिंग दिया हुआ है एंड सी अपॉन समथिंग दिया हुआ है। आप अपने टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 72 में देख पा रहे होंगे। तो let's rub this board and उसके बाद ये एग्जांपल जो है आपके बोर्ड पे मैं लिख के दिखाता हूँ एंड इसको सॉल्व करके भी दिखाऊंगा, जो कि अगेन बहुत ज्यादा ईजी है फ्रेंड्स, आप लोग बड़ी आसानी से इसको सॉल्व कर पाओगे। तो लेट्स स्टार्ट दोस्तों, यहाँ पे बोर्ड हो गया हमारा रफ एंड यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं हमारा example number two page number 72 पे जो है। ठीक है, क्लियर है। अब एग्जाम्पल किस तरह दिया है, ए जो है वो आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैं लिख के दे देता हूं आप लोग को, जो भी एग्जाम्पल है वो लिख के दे देता हूं, that is a upon x minus two y plus three z दिया हुआ है, ये पहला। दूसरा हम लोग को बोला ये इक्वल है बी अपॉन, ठीक है, तो बी अपॉन क्या दिया हुआ है, that is y minus two z plus three x यहाँ पे दिया हुआ है। एंड तीसरा जो है यहाँ पे is equal to c upon something दिया हुआ है कि z minus two y plus three x, यहाँ पे हम लोग को z minus two x plus three y दिया है, ठीक है ना, z minus two x plus three y, ये हमें यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं कि a upon something, b upon something is equal to c upon something. तो सेम यही चीज है और हमें प्रूफ क्या करना है दोस्तों, प्रूफ करके एक चीज दिखाना है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं प्रूफ दैट, क्या प्रूफ करना है यहाँ पे कि a plus b plus c, a plus b plus c जो है अपॉन करके यहाँ पे दिया हुआ है a plus c b plus c upon two times x plus y plus z, ये हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से लग रहा है इसको प्रूफ करना, लेकिन उतना ही हार्ड भी है, लेकिन इसको मैं इस तरह पढ़ाऊंगा कि आपको बहुत ही ज्यादा इजी लगेगा। सबसे पहली बात, हमें एक चीज पता है दोस्तों कि ये जो भी चीज है, ठीक है ना, a upon x minus two y plus three z, b upon ये, सी अपॉन ये, इसको हम लोग मान लेते हैं let is equal to k। हमने क्या मान लिया कि ये जो क्या है इज इक्वल टू के है, ये पूरा जो टर्म है इज इक्वल टू के मान लिया, क्योंकि इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसके लिए मैंने क्वेश्चन में ही मान लिया, ये आपका क्वेश्चन है इज इक्वल टू के मान लिया। ये के मानने के बाद हम लोग एक चीज इसके पहले पढ़े थे, that is a theorem of equal ratio. तो थियरम ऑफ इक्वल रेशियो में हमने पढ़ा था कि ये इसके साथ प्लस होता है, ये इसके साथ प्लस होता है, करेक्ट है, हमने देखा था थियरम ऑफ इक्वल रेशियो में। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं by using theorem of equal ratio, ठीक है, by using theorem of equal ratio जो हमने पढ़ा था उसी का इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। इक्वल रेशियो का हमें पता है, तो इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, a plus b plus c हो जाएगा और ये तीनों भी आपस में प्लस हो जाएंगे, करेक्ट है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो इज इक्वल टू के है, तो हम लोग इसको पहले के लिखते हैं, तो के इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, that is a plus b plus c, ये तीनों को मैंने प्लस कर दिया आपस में, ठीक है ना, a plus b plus c, तो ऊपर के तीनों प्लस हो जाएंगे तो नीचे के भी तीनों प्लस हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, that is x minus two y plus three z plus y minus two z plus three x plus z minus two x plus three y. मैंने क्या कर दिया, ये तीनों के तीनों को ब्रैकेट ओपन कर दिया और तीनों को तीनों को आपस में प्लस कर दिया। तो अब जो सेम सेम वाले, यानी कि x के साथ x प्लस हो जाएगा, y के साथ y प्लस हो जाएगा, z के साथ z प्लस हो जाएगा, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। That is k is equal to क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा a plus b plus c same, and नीचे जो होगा डिवाइड में आप देखोगे ये x है, ये भी x है और ये x है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो x, ये वाला x मार्किंग करते जाओ, x x plus three x कितना हो गया, फोर एक्स हो गया यहाँ तक, four x minus two x कितना हो जाएगा, दैट इज टू एक्स हो गया। तो यहाँ पे मुझे x का जो सॉल्व करके मिला वो टू एक्स मिल गया। आप एक स्टेप बढ़ा सकते हो, x वाले को साथ में लिख के, y वाले को साथ में लिख के और z वाले को साथ में लिख के एक स्टेप बढ़ा सकते हो, लेकिन मैंने एक स्टेप कट कर दिया जानबूझ के क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है, लेकिन आप लोग बढ़ा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डायरेक्ट भी लिखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने एक्स का जब तीनों को आपस में लिया तो हमारा सॉल्व करके आया x plus three x four x हुआ, four x minus two x करूंगा तो टू एक्स मिल गया। वैसे ही वाई का तो minus two y plus y कितना हो जाएगा, माइनस वाई हो जाएगा यहाँ तक, माइनस वाई और थ्री वाई कितना हो जाएगा, माइनस टू वाई हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा हम लोग का एक्स, ये हो गया हम लोग का माइनस टू वाई, ठीक है, ये चीज आ गया, करेक्ट है। देखो यहाँ पे वापस से देख लेते हैं, minus two y plus y that is minus y minus y और यहाँ पे plus three y, plus three y है ना, तो यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, यानी कि प्लस टू वाई आएगा, ठीक है ना। थ्री माइनस वन कितना होता है, पॉजिटिव टू होता है, तो वाई वाला भी कंप्लीट हो गया, करेक्ट है। अब यहाँ पे चौथा जो है जेड का वैल्यू बचा हुआ है, तो थ्री जेड और ये माइनस टू जेड कितना हो गया, three z minus two z one z, one z plus one z two z हो जाएगा, तो ये भी टू जेड हो गया, करेक्ट है। तो a plus b plus c upon Two x plus two y plus two z हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं और आगे, क्योंकि यहाँ पे आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे भी टू कॉमन है, टू कॉमन है, टू कॉमन है, तो आप टू कॉमन निकाल सकते हो। तो सीधे सी बात है ये हो जाएगा a plus b plus c ऊपर, और नीचे आपने टू कॉमन निकाल दिया तो अंदर क्या बचेगा, x plus y plus z. और यही तो आपको निकालना था दोस्तों। आप ध्यान से देखो किधर गया आपको प्रूफ, ये प्रूफ करना था कि a plus b plus c upon two x plus y plus z, यही तो आपको निकालना था और आपने कितना आसानी से इसको निकाल दिया। That is k is equal to a plus b plus c upon two multiply by x plus y plus z, and कितना आसानी से आप लोग ने इसको प्रूफ करके दिखा दिया by using the theorem of equal ratio. तो ये थियरम ऑफ इक्वल रेशियो जो क्या बोलता है, तीनों के तीनों या फिर दोनों जो रेशियो दिए होते हैं इनको आपस में प्लस करना होता है और आपका आंसर आ जाता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये एग्जांपल किस तरह हमने सॉल्व किया एंड किस तरह से इसको प्रूफ करके दिखाया ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे और भी बचे हुए एग्जाम्पल्स है, लेकिन डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे अभी इसके बाद सीधा सीधा प्रैक्टिस सेट की तरफ जाएंगे, लेकिन आज नहीं, हम लोग जाएंगे हमारे अगले Lecture video में, यानी कि जो अगला Lecture लेके आऊंगा Lecture नंबर टेन, उसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर फोर पॉइंट फोर को सॉल्व करना। तो आज का Lecture बस इतना ही, जिसमें मैंने आपको दो से तीन एग्जाम्पल कराए एंड साथ ही में थ्योरम ऑफ इक्वल रेशियो क्या होता है ये भी अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूं कि हमारा जो आज का Lecture video है ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा एंड पसंद आया होगा। अगर ये Video आपको अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज Video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर करो दोस्तों, एंड बता दो कि कितना इंपॉर्टेंट आज का Lecture video था। तो आप लोग की मदद की जरूरत है कि फटाफट आप शेयर करोगे सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग Video लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले Video में। ये Video देखने के लिए thank you and good bye.